SimpleLearning की मेरी पूरी फैमिली को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज मैं आप लोग को इस टैबलेट के DISADVANTAGES बताने जा रहा हूँ, लेकिन उससे पहले जिन भी लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for subscribing. तो जो भी लोग इस टैबलेट को लेने का प्लान कर रहे हैं तो प्लीज़ ये वीडियो को देख लीजिए, और जिनके पास है ये टैबलेट तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि क्या आपके साथ भी ऐसी चीज़ें फेस हो रही हैं। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहली प्रॉब्लम मैंने क्या फेस की, इसका डबल टैप जो है वर्क नहीं करता है। इसका डबल टैप जो है वर्क नहीं करता है। कभी-कभी जो इस पैनल मतलब इस साइड का पूरा नीचे का जो पोर्शन रहता है ना, यहाँ पे डबल टैप वर्क ही नहीं करेगा। आप जितना टैप कर लो इसको, जब इसके ऊपर से आप ऐसे करोगे तो ईजिली हो जाता है, लेकिन वो भी कभी-कभी नहीं होता है। देखिए ये, ये उसके बाद होता है ये, इसमें डबल टैप पता नहीं क्या इशू है, ये, ये उसके बाद होता है, ठीक है ना। पहली ये प्रॉब्लम मैंने फेस की। सेकंड प्रॉब्लम मैंने क्या फेस की कि जो इसका इस साइड वाला ना, ये जो पैनल है इसका इस साइड वाला, ये वर्क ही नहीं करता है। कैसे वर्क नहीं करता है? जब मैं इसको टच करता हूँ कोई चीज़ को, वाईफाई ओपन करना है, जैसे कि अभी वाईफाई ओपन कर रहा हूँ, क्लोज कर रहा हूँ, तो ईजिली हो जा रहा है। देख रहे हैं आप, वाईफाई ओपन क्लोज ईजिली हो रहा है, ठीक है ना। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, कभी-कभी क्या, अक्सर मैंने ये चीज़ नोटिस की है कि इसका इस साइड वाला जो पैनल है इसका वाईफाई क्लोज बंद बंद चालू होता ही नहीं, मतलब यहाँ पे टच काम नहीं करता है। इसका पता नहीं क्या रीजन है इस चीज़ के पीछे कि यहाँ पे टच ही काम नहीं करता है, इसका बहुत लैग करता है। और जब मैं इसको ईजिली ऐसे ऐसे करके पोक करता हूँ इसको, तब जाके इसका टच वर्क करता है। थर्ड प्रॉब्लम मैंने इसमें क्या फेस करी कि भाई ये हीट करता है। यस, ये हीट करता है। और कैसे हीट करता है, ये मेरे पास इसका ये वाला कवर है, ठीक है ना, इसका जो मैंने ये वाला फ्लिप वाला कवर है, ये मेरे पास इसका कवर है, ठीक है ना। और मैं अभी निकाल के इसका वीडियो बना रहा हूँ। क्यों बना रहा हूँ, उसके पीछे का रीज़न ये है कि थोड़ा सा दिखने में ठीक लगता है और आपको ईजिली बता सकता हूँ कि प्रॉब्लम कहाँ पे कैसे है, because थोड़ा सा एस्थेटिक लुक के लिए समझा कीजिए। तो क्या प्रॉब्लम है बेसिकली, जब मैं इसको बिना कवर के यूज़ करूँ तब भी हीट कर रहा हूँ, कवर में यूज़ करूँ तो, तो हीट करता ही करता है, because वो सारे फ़ोन की कंडीशन होती है कि कवर में हीट करता ही करता है, ठीक है ना। और फोर्थ प्रॉब्लम क्या है कि जो भी लोग ये सोच रहे हैं कि इस टैबलेट की ब्राइटनेस वगैरह अच्छी, तो इस ये सोच कर इस टैबलेट को मत लीजिए, because ये टैबलेट उस चीज़ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। यानी कि मैं ये कह रहा हूँ कि इसकी स्क्रीन क्वालिटी बहुत ज़्यादा बकवास, रद्दी और बेकार है। इससे क्या है ना, इसके पिक्सल्स दिखते हैं आप लोगों को, यानी कि जो ये लाइट जब ये इसकी एमिट होती है ना तो इसके लाइट्स दिखते हैं, यानी कि मतलब जैसे कहते हैं ना स्क्रीन ब्लीडिंग इशूज़, इसमें थोड़े बहुत मेरे को स्क्रीन ब्लीडिंग इशूज़ देखने के लिए मिलते हैं। और इसकी, इसकी जो ये टच स्क्रीन पैनल है, इसका जो, जो भी पैनल यूज़ किया गया है इसमें बहुत ही रद्दी, बहुत ही बकवास है। इस चीज़ को आप सोच के बिल्कुल मत लीजिएगा इस टैबलेट को कि, और हाँ मैं, मैं ये भी कह रहा हूँ कि अगर आप लोग इस टैबलेट को सिंपल यूज़ के लिए भी ले रहे हैं कि भाई मेरे पास एक टैबलेट हो, मैं उसको मल्टीमीडिया में यूज़ कर सकूँ और बाकी चीज़ें यूज़ कर सकूँ, तो उस चीज़ के लिए इस टैबलेट को मत लीजिए। भाई जब स्क्रीन क्वालिटी अच्छी नहीं तो आप लोग क्या ही इंजॉयमेंट कर पाएंगे। तो मेरी मानिए इस टैबलेट को ना लेके आप रेडमी पैड ले लीजिए, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। अगर आप लोग को एक हज़ार रुपये भी एक्स्ट्रा लगाना पड़ रहा है तो लगा दीजिए, लेकिन मैं ये टैबलेट आप लोगों को रिकमेंड नहीं करूँगा। यार आप लोग ये बताइए, सेल्फी कैमरा आप लोग देखिए, इतना ही बकवास सेल्फी कैमरा है ना। देखिए अभी मैं आपको दिखाता हूँ, अब ये मैं हूँ, ठीक है ना, मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, ये देखिए, ठीक है, इतना बकवास सेल्फी कैमरा है ना इसका, मैं इसमें देख रहा हूँ और मेरी पूरे जो सेल्फीज़ हैं, मतलब जो इस स्क्रीन है वो एकदम क्लीन है और कैमरा जो पंच होल है वो भी एकदम क्लीन है, लेकिन भाई इसकी कैमरा की क्वालिटी बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। मैं कह सकता हूँ अगर मैं सौ परसेंट में से इसको रेट करूँ, कितने परसेंट में इसको दूँ, मतलब कितने परसेंट ये पास रहेगा, तो भाई थर्टी थ्री परसेंट पास है, मतलब पास है, बस जस्ट ये पास है। वो पास भी क्यों है, क्योंकि इसमें कैमरा लगा हुआ है। हाँ, तो बस इसलिए मैं इसको रेट करूँगा, बाकी कैमरा क्वालिटी बिल्कुल अच्छी नहीं है। और अगर मैं आपको रियर कैमरा का लुक दिखाऊँ तो ये है इसका रियर कैमरा का लुक। रियर कैमरा का लुक थोड़ा बहुत देखने लायक भी है, थोड़ा बहुत अच्छा भी है, ठीक ठाक भी है, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, मतलब टैबलेट के हिसाब से बहुत अच्छा है। लेकिन अगर मैं फ्रंट कैमरा की बात करूँ, जो कि अगर आप लोग वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए या फिर आप लोग अगर मीटिंग्स वगैरह के लिए इस टैबलेट को ले रहे हैं तो भाई मत लीजिए, मत लीजिए भाई, कैमरा क्वालिटी बहुत बकवास है, बहुत बेकार है, ठीक है ना। तो इतनी मुझे चीज़ें आप लोग को बतानी थी कि ये मुझे क्या क्या प्रॉब्लम फेस हो रही है इस टैबलेट को यूज़ करने के बाद। बाकी और भी इशूज़ कोई नहीं। हाँ, बस ये थोड़ा सा इसका जो यूआई है थोड़ा सा ग्लिची है, थोड़ा सा ग्लिच करता है इसका यूआई, बाकी यूआई इसका क्लीन है, लेकिन थोड़ा सा ग्लिच इसमें मेरे को देखने के लिए मिलता है यूआई में। जब मैंने इसका रिसेंट एप्लीकेशन ओपन किया, क्लोज किया ना, तो मेरे को कहीं ना कहीं ग्लिच देखने को मिलता है, because कभी कभी क्या होता है ना, वो एप्लीकेशन जाके लटक जाता है, यानी कि यहाँ पे फंस जाता है एप्लीकेशन, तो उसको प्रॉपर करो करो करो, फिर वो एप्लीकेशन हटता ही नहीं, फिर वो हैंग मारने लग जाता है। तो यूआई इसका इतना क्लीन नहीं है, लेकिन हाँ हो गया, टैबलेट के हिसाब से मैं इसको इतना बेयर कर सकता हूँ। तो ये सारी प्रॉब्लम्स मेरे को फेस हो रही है, और अगर आप आगे कोई भी प्रॉब्लम और फेस होगी तो ज़रूर वीडियो बना के आप लोगों को बताऊँगा। Thank you so much.